Students, all of you are welcome your math 24 into seven channel. इससे पिछली वीडियो में आपने सीखा how to find the centroid of a triangle और आज हम सीखेंगे how to find the incenter of a triangle. ये Triangle A B C given है और इसकी तीनों साइड जो है इक्वल नहीं है, ठीक है। तो इस Triangle का incenter कैसे निकालते हैं? incenter निकालने के लिए हमारे को तीनों एंगल का जो बाइसेक्टर है वो निकालना होगा। तो सबसे पहले हम एंगल ए को बाइसेक्ट कर लेते हैं। एंगल ए को बाइसेक्ट करने के लिए वर्टेक्स ए से आर्क लगाएं। जो आर्क लगाई इसने दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट किया, इन दोनों पॉइंट से एक आर्क और लगाएंगे, ये वाली आर्क लग गई यहाँ पर, और एक आर्क जो है इस पॉइंट से लगाएंगे सेम Radius से, आपने Radius को चेंज नहीं करना है। और वर्टेक्स ए को पॉइंट ऑफ इंटरसेक्टिंग से ज्वाइन करके आगे प्रोड्यूस करेंगे। ये मैंने इसको प्रोड्यूस कर दिया और इसको नेमिंग कर दी है P. A P is the angle bisector of angle A. और अब हमने वर्टेक्स बी है उस पर जो एंगल बना हुआ है उसको बाइसेक्ट करना है एंगल बी को। ये मैंने एक आर्क लगाई, कोई भी Radius लेकर के, आप Radius को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बार इस पॉइंट से आर्क लगाएंगे, ये आर्क, ये मैंने आर्क लगा दी और ये इस पॉइंट से आर्क लगा दी हमने। दोनों आर्क एक दूसरे को इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही हैं और इस पॉइंट को और वर्टेक्स बी को ज्वाइन करके आगे प्रोड्यूस करेंगे ये, और इसको नेमिंग कर दिया हमने Q. B Q is the angle bisector of angle B. अब इसी तरह से हमने एंगल सी को बाइसेक्ट करना है। वर्टेक्स सी से कोई भी एक आर्क लगाएं और अब इसको कोई भी Radius लेकर के हम बाइसेक्ट करेंगे। पहले फर्स्ट आर्क, फिर ये सेकंड आर्क, और point of intersecting of arc को ज्वाइन करते हुए वर्टेक्स सी के साथ आगे प्रोड्यूस कर देंगे। और इसको नेमिंग कर दी हमने आर। तो A P, B Q and C R are the angle bisector of angle A, angle B and angle C. और तीनों जो हैं एक दूसरे को एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हैं। इसी पॉइंट को ही हम जो है आई बोलते हैं, incenter बोलते हैं। और incenter को हमेशा कैपिटल I से रिप्रेजेंट किया जाता है। क्लियर हुआ? और इस incenter की एक ये फीचर है कि ये हमेशा Triangle के अंदर बनेगा, किसी भी तरह की Triangle हो, ठीक है। ये कभी भी साइड के ऊपर या Triangle से बाहर नहीं बनता, ये हमेशा Triangle के अंदर ही बनेगा।
इस incenter से अगर हम किसी भी साइड के ऊपर perpendicular ड्रॉ करें तो वो एक Radius आ जाएगी और उस Radius को लेकर के एक सर्कल ड्रॉ करेंगे तो वो सर्कल जो है Triangle की तीनों साइड को टच करेगा। तो सबसे पहले हम आई पॉइंट से incenter से एक perpendicular ड्रॉ करते हैं बी सी लाइन सेगमेंट पर। आप जो है ए बी पर भी ड्रॉ कर सकते हैं, ए सी पर भी ड्रॉ कर सकते हैं, आप कहीं भी इसको ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसको ड्रॉ करने के लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है कि किसी भी पॉइंट से perpendicular कैसे ड्रॉ करते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां पर जा कर के उसको चेक कर सकते हैं। अगर आपको बनाना आता है तो बहुत अच्छी बात है। ये मैंने बना भी दिया है। अब इस आई से इसको ज्वाइन कर देंगे और ये हमारे पास आ गया perpendicular from point I to the line segment B C. इसको यहाँ तक फिर उसके बाद इसको डॉटेड कर दिया और इसको नेमिंग कर दिया हमने डी। अब हमने आई को सेंटर लेकर के और I D Radius लेकर के एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। ये देखो, ये मैंने सेंटर ले लिया ये, और ये इसकी Radius ले ली इतनी, ये Radius ले ली और ये जो है तीनों साइड को टच करके एक सर्कल ड्रॉ करते हैं हम। ये सर्कल जो ड्रॉ करेंगे, ये सर्कल Triangle की तीनों साइड को टच करेगा, ठीक है। तो incenter जो है, incenter is the centre of this circle. Students, आज आपने ये सीखा कि भी किसी भी Triangle का हम incenter कैसे निकालते हैं और incenter की फीचर्स। सबसे पहले फीचर तो ये Triangle के अंदर ही आएगा, ये ये कभी भी Triangle की साइड पर या Triangle के बाहर नहीं होता, it is always inside the triangle. और सेकंड फीचर ये सीखिए, अगर हम इस incenter से किसी भी Triangle, किसी भी साइड पर कोई भी perpendicular ड्रॉ करते हैं, ए बी पर, बी सी पर, सी डी पर, सी ए पर, और उस perpendicular को Radius लेकर के आई को सेंटर लेकर के एक सर्कल ड्रॉ करते हैं तो ये सर्कल Triangle की तीनों साइड को टच करेगा। ये आज हमने सीखा। तो स्टूडेंट, आप इसकी प्रैक्टिस करें। आने वाली जो वीडियो होगी, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा how to find the circumcenter of a triangle. Okay, thank you students, thank you.